नमस्ते दोस्तों, आज हम बात करेंगे घुवन बैम के सफर के बारे में घुवन बैम जिन्होंने अपने यूट्यूग चैनल बीबी की वाइन्स के जरिये के लोगों का दिल जीता है घुवन बैम का जनम 22 जैनुवरी 1994 में हुआ था और हुँ न्यू डेली इंडिया से बिलॉंग करते हैं घुवन का सपना था कि हुँ एक सक्सेसफुल सिंगर बन जाए लेकिन उनकी जिन्दगी में केई मुसिबते आई उनके पिताजी का निधान और उनकी मा के कुछ समय बाद भी बीमार होना उनके लिए बहुत मुश्किल था लेकिन घुवन ने कभी अपने सपने के पीछे भागना नहीं छोड़ा हू अपने गाने गाते रहे और अपने टैलेंट को यूट्यूब पार शेर करने के बारे में सोचा उस समय तक यूट्यूब इंडिया में उतना फेमस नहीं था और बहुत कम लोगों को पता था कि यूट्यूब से भी पैसे कमाये जा सकते हैं लेकिन भूवन को यूट्यूब का पोटेंशल पता था और हू अपने टैलेंट को दुनिया के सामने लाने के लिए बीबी की वाइन्स के नाम से अपना यूट्यूब चैनल शुरू किया इस चैनल के जरिये भूवन ने केई फ़नी विडियोज बनाए और धे सारी एंटर्टेंमेंट की भूवन की पहली विडियो दचकना इशू थी जिसमें अन्होन एक फ़नी कारेक्टर का रोल प्ले किया था विडियो इतनी वाइरल हुई की उसने भूवन को ओवरनाइट स्टार बना दिया उसके बाद से भूवन ने केई विडियोज बनाए और अन्होन केई फ़नी कारेक्टर्स के रोल्स किये बीबी की वाइन्स के जरिये भूवन ने केई अवोर्ड्स भी जीते हैं जिसमें इंक्लूड है 2016 और 2018 में YouTube Creator Award, 2019 में Filmfare Award for Best Short Film, 2020 में Filmfare Award for Best Actor और 2020 में दादा साहिप फाल के International Film Festival Award for Best Influencer. गुवन बैम एक आम इनसान के जैसे ही है और उसकी कहानी केई लोगों को इंस्पायर करती है। गुवन ने अपने सफर में केई मुश्किलों का सामना किया है लेकिन हूँ हमेशा अपने सपने के पीछे भागते रहे हैं। आज गुवन एक सक्सेसफुल यूट्यूबर और आक्टर है और हूँ दुनिया के केई लोगों को एंटर्टेन कर रहे हैं। उमीद है आपको गुवन बैम के सफर के बारे में ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करे, शेर करे और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करे।